नमस्कार, Unacademy की क्लास में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने बताया था कि Unacademy में हम लोग पर्यावरण और पारितंत्र इसके कुछ टर्मिनोलॉजी को लेकर हम लोग चल रहे हैं, जिसमें छोटी-छोटी संकल्पनाओं को लेकर जो है वह आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, ताकि लास्ट मिनट में आप लोगों का कुछ रिवीजन हो सके और साथ-साथ कुछ संकल्पनाओं का भी विकास हो सके। यानी जो, जो अभी परीक्षा नहीं दे रहे हैं उनके लिए भी यह संकल्पना कारगर जो है वह सिद्ध होने वाली है। तो आज हम लोग जो संकल्पना लेकर जो है आए हैं उसे हम लोग कह रहे हैं carbon cycle, जिसे बहुत ही सामान्य भाषा में हिंदी में अगर कहा जाए तो उसे हम लोग कहते हैं कार्बन चक्र। आइए देखने का प्रयास करते हैं कि कार्बन चक्र जो है वह क्या है, पहले ये समझिए। तो देखिए, कार्बन चक्र का तात्पर्य जो है वह क्या है। तो कार्बन हमारा कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में वायुमंडल में मौजूद है और वायुमंडल से यह जो है यह कार्बन आता है भूमंडल पर, ठीक, या जो है वह यह आता है जलमंडल पर, और भूमंडल का तात्पर्य यहां स्थलमंडल से जो है हम लोग ले सकते हैं, यानी स्थलीय भाग पर, स्थलमंडल जलमंडल पर आता है। और इस जलमंडल से वापस जो है वह यह कहां चला जाता है, वायुमंडल में। यही कार्बन चक्र है। बहुत सिंपल जो है वह मेथोडोलॉजी से समझा जाए तो यही कार्बन चक्र है। अब इस कार्बन चक्र की भूमिका को समझने की जरूरत है कि यही देखिए, atmosphere में CO2 जो है वह मौजूद है, और atmosphere में CO2 कहां कहां से जो atmosphere में ये CO2 जाते हैं, एक तो atmosphere में मौजूद है, इसके अलावा जो है जितने भी जो है वह और कहां से सोर्स क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का सोर्स क्या है, एक तो जो है वह वहां मौजूद है ही, इसके अलावा जो है वह जितने भी जीव हैं, सारे जीव, वो जीव जब respiration करते हैं यानी श्वसन करते हैं तो कार्बन जो है वह कहां जाता है, वायुमंडल में जाता है। जब भी respiration करेंगे, श्वसन क्रिया करेंगे, तो कार्बन कहां जाएगा, तो वायुमंडल में जाएगा। तो दरअसल जैसे जो है वह अगर हम लोग बात करें जी-, जीव, जैसे यानी कि मानव है, मानव तो सामान्य रूप से ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। लेकिन इसके साथ साथ मानव के अलावा अन्य जीव भी दरअसल जो है ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। अब अगर पौधों की बात की जाए तो पौधे जो है वह दरअसल दो प्रकार की क्रियाएं करते हैं। पौधों की जो है वह बात की जाए तो दो प्रकार की क्रियाएं करते हैं, ये ध्यान से समझिएगा। पौधे या पौधे के साथ साथ हम लोग वृक्ष की भी बात कर ले, कोई भी वृक्ष, तो पौधे और वृक्ष जो है वह एक क्रिया करते हैं श्वसन, जिसे हम respiration, अंग्रेजी में respiration कहते हैं। तो श्वसन क्रिया में जो है वह क्या करते हैं, तो एक्चुअल में ये ऑक्सीजन, ये भी ऑक्सीजन लेते हैं, ये भी ऑक्सीजन लेते हैं respiration में, और क्या करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। जब respiration कर रहे होते हैं तो ये जो है वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। अब जो है वो देखिए ध्यान से, ये श्वसन जो है वह की क्रिया हो रही है तब, और एक होती है जिसे हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। तो प्रकाश संश्लेषण यानी photosynthesis में ये क्या करते हैं, तो photosynthesis में ये क्या करते हैं, तो ये जो है वह कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं और जो है यहां पर देखा जाए तो ये ऑक्सीजन छोड़ रहे होते हैं, रिलीज कर रहे होते हैं। अब आप लोगों को पता है, आप लोगों ने बायोलॉजी में भी पढ़ा होगा कि ये जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है वह होती है दिन में। ये कब होती है? दिन में। और श्वसन की क्रिया जब होती है तो वह जो है वह समय है रात्रि, रात्रि में। इसका मतलब है कि एक पौधे हो या वृक्ष हो, वो रात्रि के दौरान में क्या करते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। जैसे हम और आप जो है वह कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, ऐसे ही वो भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। यही वजह है कि आपने जो है वह सुना भी होगा कि ग्रामीण क्षेत्रों में इस बात की जो है वह हमेशा से चर्चा जो है वह रहती है कि किसी भी वृक्ष के नीचे जो है रात्रि में हमें सोना नहीं है। क्यों सोना नहीं है? क्योंकि रात्रि में किसी भी वृक्ष के नीचे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और हम जो है वह हमेशा ही श्वसन में हमें ऑक्सीजन चाहिए, इसलिए उस समय ऑक्सीजन की मात्रा वहां कम हो जाती है तो श्वसन क्रिया में तकलीफ होती है। तो इसलिए रात्रि के समय पेड़ के नीचे कभी भी नहीं सोना चाहिए। यह हमारे यहाँ जो है वह एक प्रकार से समझिए कि एक रीति बनी हुई है, परंपरा बनी हुई है। लेकिन इस परंपरा का विज्ञान यही है कि वो श्वसन क्रिया जो है वह रात्रि में कर रहे हैं, लेकिन दिन में पौधे वही जो है वह क्या कर रहे हैं, तो वही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर रहे हैं। और वो तो इसका मतलब है कि दोनों ही, दिन हो या रात हो, दोनों के समय में उसकी कार्बन की भूमिका जो है वह उसकी है ही। अब जो है वह देखिए ध्यान से देखते हैं हम लोग, तो इसका मतलब है कि कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में मौजूद है और ये गया कहां से, तो जीव के द्वारा, जंतु के द्वारा और प्लस जो है वह पौधे के द्वारा।
ये जो है वह कार्बन डाइऑक्साइड गया कहां? वायुमंडल में। वायुमंडल में कार्बन जो है डाइऑक्साइड गया। लेकिन इसके साथ साथ एक चीज और भी है, कार्बन डाइऑक्साइड तो गया वायुमंडल, इसके साथ साथ क्या है, प्लस जो है हम इसमें देख लें कि प्लस जो है वह ह्यूमन एक्टिविटीज, जो ह्यूमन एक्टिविटीज है, अब ह्यूमन एक्टिविटीज में जो है वह हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटीज की बात करते हैं, यानी आर्थिक गतिविधियों की बात करते हैं। जैसे जो है वह हम लोग बात करें उद्योग, तो जैसे हमने ताप विद्युत केंद्र जो है वह की स्थापना की है, जैसे हमने सीमेंट प्लांट की स्थापना की है, ठीक है, जैसे सूती वस्त्र जो है वो उद्योग की स्थापना की है, जैसे विनिर्माण उद्योग की स्थापना की है, इन सब जगह से क्या होता है, तो इन सब सारी जगह से दरअसल वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड जाता है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड जाता है। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में ये स्रोत हो गए, यानी इन इन माध्यम से वायुमंडल में पहुंचता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वहां से आता कैसे है? तो कार्बन डाइऑक्साइड आने का जो स्रोत है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड अब वायुमंडल में है, तो अब धरती पर कैसे जो है वह आया? तो देखिएगा कि पेड़ प्लस पौधे ये कार्बन जो है लेते हैं। ये पेड़ और पौधे क्या करते हैं? कार्बन लेते हैं। कैसे, कब? तो अभी थोड़ी देर पहले जो है वह बताया कि जब वे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया यानी photosynthesis की क्रिया कर रहे होते हैं, प्रकाश संश्लेषण, तब वह कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। ठीक है, इसके अलावा ये जो है वह पेड़ पौधे कहां हैं? स्थल पर। और इसके अलावा इन कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह का क्या होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सागर की बात करें अगर हम, तो सागर में प्लैंकटन्स होते हैं। प्लैंकटन्स, हालांकि प्लैंकटन्स दो प्रकार के होते हैं, एक जो है वो फाइटोप्लैंक्टन्स होता है, एक जू प्लैंकटन्स होता है। तो फाइटोप्लैंक्टन्स वनस्पति है और जू प्लैंकटन्स एक प्रकार के छोटे जीव हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं वाटर में। तो सागर में जो प्लैंकटन्स के अंतर्गत फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, वो फाइटोप्लैंक्टन्स क्या करते हैं, वो भी कार्बन जो है का अवशोषण करते हैं। अब देखिए, फाइटोप्लैंक्टन्स जो है की संकल्पना से ही दरअसल कार्बन सिंक की संकल्पना आती है, कार्बन सिंक। अब देखिएगा, मैं समझा रहा हूं, ये सी लेवल है और इस सी लेवल में हम लोग देखें तो यहां पर बहुत सारे जो है वह ये थोड़े बड़े डॉट्स जो है वह मैं ले लूं तो ये बड़े डॉट्स जितने भी हैं, ये सारे बड़े डॉट्स है वह हम लोग कहें तो ये फाइटोप्लैंक्टन्स हैं। ये क्या है? फाइटोप्लैंक्टन्स।
ये सारे हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। अब फाइटोप्लैंक्टन्स जो है वह क्या करते हैं, ये भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। क्यों करते हैं? ये सी लेवल, सागर का तल है, सागर के तल में अगर जो है आप तकनीकी रूप से जो है वह जानने का प्रयास कीजिएगा तो लगभग जो है वह छप्पन मीटर की गहराई तक, अप टू, अप टू 56 मीटर की गहराई तक सूर्य का प्रकाश पेनिट्रेट करता है। सूर्य का प्रकाश पेनिट्रेट करता है, यानी सूर्य का प्रकाश अंदर तक जाता है। तो जब सूर्य का प्रकाश अंदर तक चला जाता है तो ऐसी स्थिति में प्रकाश जो है वह आ गया, और प्रकाश आ गया और वायुमंडल में जो है वह क्या मौजूद है, कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है। तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है ठीक सागर की सतह के ऊपर, और प्रकाश जो है वह मौजूद हो गया। तो अब ऐसी स्थिति में यहां क्या होगा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी। और इस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो है वह क्या होगा कि ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह क्या होगा, ध्यान से समझिए, ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह क्या होगा, ये प्रकाश संश्लेषण में फाइटोप्लैंक्टन्स के द्वारा अवशोषित हो जाएगा। ये फाइटोप्लैंक्टन्स के द्वारा क्या होगा, अवशोषित हो जाएगा। और हम लोग यह जानते हैं, हम लोग यह जानते हैं कि जब जो है वह ये फाइटो, ये इसकी क्रिया जो है वह होगी, तो जब यहां कार्बन जो है वह अवशोषित हो गया तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान में क्या जो है वह रिलीज होता है, तो ऑक्सीजन रिलीज होता है, ऑक्सीजन रिलीज होता है। तो इसका मतलब है कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण हुआ और ऑक्सीजन रिलीज हो गया, तो ऑक्सीजन तो वायुमंडल में चला गया। लेकिन जो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह का अवशोषण हुआ तो उसमें कार्बन कहां रह गया, तो कार्बन जो है वह इस फाइटोप्लैंक्टन्स की बॉडी में रह गया, इसकी बॉडी में, इसकी शरीर में, इसके शरीर में जो है वो डिपॉजिट हो गया। अब देखिए ये सागर तल है, ये सागर तल है, तो सागर तल में जो है वह क्या हो गया, तो अगर कहा जाए तो कार्बन क्या हो गया, डूब गया। सागर तल में कार्बन डूब गया, और जब सागर तल में कार्बन डूब गया इसीलिए इसको जो है वह कार्बन सिंक या कार्बन का डूबना कहते हैं। अब ये कार्बन का जो डूबना है ये जो है वह हम धरातल पर भी देखते हैं। जैसे ये धरातल है और धरातल पर अगर कोई जो है वह मान लें कि एक वृक्ष है, तो हम लोग जो है वह ये वृक्ष की जो है वह कुछ ये एक फॉरेस्ट एरिया जो है वह हम लोग देख लें कि ये एक फॉरेस्ट एरिया है, ठीक है, हम लोग एक फॉरेस्ट बना देते हैं, ये फॉरेस्ट एरिया है। अब इस फॉरेस्ट एरिया में जो है वह गौर करके देखिए कि फिर से यहां प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हो रही है। यहां से CO2 जो है वह क्या हो रहा है, तो CO2 एब्जॉर्ब हो रहा है प्रकाश संश्लेषण में, और यहां से ऑक्सीजन जो है वह क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है।
तो कार्बन का हुआ क्या? उसी कार्बन से दरअसल ये जो है वह जो वृक्ष है, वृक्ष की जो हम शाखाएं देख रहे हैं, वृक्ष की जो पत्तियां देख रहे हैं, वो दरअसल जो है वह इसी कार्बन जो है में मौजूद हो जाती है, यानी ये कार्बन से ही बन जाता है वो पेड़। उसकी शाखाएं, मुख्य तना, उसकी जो है वह शाखाएं या जो है वह टहनियां या पत्तियां सब कार्बन से बनती हैं। अब देखिए यही जो है वह लाखों वर्षों तक अगर जो है वह जमीन के अंदर दबे रह जाते हैं करोड़ों वर्षों तक, तो ये क्या बन जाते हैं? तो यही जो है वह पेड़ पौधे जो है वह क्या बन जाते हैं? पेट्रोलियम बन जाते हैं, या जो है वह यही पेड़ पौधे जो है वह जीवाश्म जो है, यही जो है वह कोयला बन जाता है। और जब उसको जलाते हैं, यानी पेट्रोलियम को जलाया या फिर जो है वह जीवाश्म को जलाया या फिर जो है वह किसी भी जो है वह कोयले को जलाया, तो जो डिपॉजिट कार्बन था वो डिपॉजिट कार्बन कहां चला गया? फिर वायुमंडल में चला गया। इसीलिए फॉसिल फ्यूल्स, कोई भी फॉसिल फ्यूल, या चाहे पेट्रोलियम हो, डीजल हो, पेट्रोल हो, डीजल हो, या केरोसिन ऑयल हो, या जो है वह कोल, कोल हो, उसके जलाने से कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होता है, कार्बन मुक्त होता है जो वायुमंडल में चला जाता है। तो ये हर ह्यूमन एक्टिविटीज से, इसका मतलब क्या है कि हम एक तरफ जो है वह कार्बन का अवशोषण कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो है वह क्या कर रहे हैं, तो कार्बन को मुक्त कर रहे हैं, कार्बन को मुक्त कर रहे हैं। देखिए यहां जीव जंतु पौधे ये सब जो है क्या कर रहे हैं, तो कार्बन को ये मुक्त कर रहे हैं, ये सब सारे कार्बन को मुक्त कर रहे हैं। और जितने पेड़ पौधे हैं, जितने पेड़ पौधे हैं, चाहे वो फाइटोप्लैंक्टन्स हो सागर के अंदर या जो है वह वो वृक्ष के रूप में, ये सब क्या कर रहे हैं, तो ये कार्बन का अवशोषण कर रहे हैं। अब ये प्रक्रिया कब तक चल रही है, तो ये प्रक्रिया जो है वह कब चल रही है, तो ये प्रक्रिया निरंतर चल रही है। ये प्रक्रिया क्या है, निरंतर चल रही है। इसलिए जो है वह देखिए कि वायुमंडल में कार्बन मौजूद है और उसका अवशोषण जो है वह भूमंडल या स्थलमंडल पर हुआ, फिर जलमंडल पर हुआ और फिर मुक्त होकर जो है वह कार्बन वायुमंडल में चला गया। इसी प्रक्रिया को, इसी चक्र को हम लोग जो है वह कार्बन चक्र कहते हैं। हालांकि कार्बन के संदर्भ में बहुत सारी संकल्पनाएं और भी जो है वह जुड़ती हैं, जिसमें हम लोग जो है वह कार्बन स्टॉकिंग की बात करते हैं, या फिर जो है वह हम लोग कार्बन ट्रेड की बात करते हैं, कार्बन क्रेडिट की बात करते हैं। तो हम लोग इन सब में किसी भी जो है वह एक श्रृंखला में फिर से कार्बन से जुड़ी हुई कुछ संकल्पनाओं को लेकर फिर से जो है वह कुछ एक वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए इस वीडियो में हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग किसी नवीन श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। मैं Anil Keshri आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद।